फ्रॉड के मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं।
पिछले दिनों इंदौर में डिजिटल अरेस्ट के कई मामले सामने भी आए थे।
यूपी के आगरा, चित्रकूट से भी ऐसा ही मामला सामने आया था।
पीएम मोदी ने mann ki baat कार्यक्रम के दौरान डिजिटल फ्रॉड को लेकर लोगों को जागरूक किया है।
अगर कोई फोन पर पुलिस, सीबीआई या इनकम टैक्स का अधिकारी बताकर बात करे तो सावधान हो जाइए। हो सकता है आपको फंसाने के लिए जाल बिछाया जा चुका हो। पीएम मोदी ने अपने mann ki baat कार्यक्रम के दौरान इस पर चर्चा की। उन्होंने एक क्लिप भी दिखाई।
हेलो,
सर नमस्ते सर।
नमस्ते।
सर बोलिए सर।
देखिए, ये जो आपने एफआईआर नंबर मुझे सेंड किया है, इस नंबर के खिलाफ 17 कंप्लेंट्स हमारे पास। आप ये नंबर यूज कर रहे हैं?
मैंने नहीं यूज करता हूँ सर।
अभी कहाँ से बात कर रहे हो?
सर कर्नाटका सर, वो मैं घर में हूँ सर।
ओके, इसके लिए आप अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए, फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके, अभी मैं आपको कनेक्ट कर रहा हूँ, ये आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है।
Yes sir.
आप अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए। ओके,
Yes sir, yes sir, yes sir.
अब बताइएगा मैं किसके साथ बात कर रहा हूँ। अपना आधार कार्ड मुझे शो कीजिएगा वेरीफाई करने के लिए, दिखाइएगा।
Sir अब मेरे पास अभी नहीं है sir Aadhaar card sir, please sir.
Phone आपके फोन में है?
नहीं सर।
फोन में आधार कार्ड की पिक्चर नहीं है आपके पास?
नहीं सर।
नंबर याद है आपको?
सर नहीं है सर, नंबर भी याद नहीं है सर।
हमने सिर्फ वेरीफाई करना है। ओके, वेरीफाई करने के लिए आप डरिए ना, डरिए ना।
नहीं सर।
अगर आपने कुछ नहीं किया तो आप डरिए ना।
हाँ सर, हाँ सर।
अगर आपके पास आधार कार्ड है तो मुझे दिखा दीजिए वेरीफाई करने के लिए।
नहीं सर, नहीं सर, मैं ब- गाँव को आया था सर, घ- घर में है सर।
आपकी बेटी दिल्ली में पढ़ती है, है ना? वे आपके बारे में इतनी जानकारी जुटा कर रखते हैं कि आप दंग रह जाएंगे। दूसरा दांव, भय का माहौल पैदा करो। वर्दी, सरकारी दफ्तर का सेटअप, कानूनी धाराएं, वो आपको इतना डरा देंगे फोन पर बातोंबातों में, आप सोच भी नहीं पाएंगे। और फिर उनका तीसरा दांव शुरू होता है। तीसरा दांव, समय का दबाव। अभी फैसला करना होगा वरना आपको गिरफ्तार करना पड़ेगा। ये लोग पीड़ित पर इतना मनोवैज्ञानिक दबाव बना देते हैं कि वो सहम जाता है। डिजिटल अरेस्ट के शिकार होने वालों में हर वर्ग, हर उम्र के लोग हैं। लोगों ने डर की वजह से अपनी मेहनत से कमाए हुए लाखों रुपए गंवा दिए हैं।
कभी भी आपको इस तरह का कोई कॉल आए तो आपको डरना नहीं है। आपको पता होना चाहिए, कोई भी जांच एजेंसी फोन कॉल या वीडियो कॉल पर इस तरह पूछताछ कभी भी नहीं करती।
पीएम ने साइबर फ्रॉडों को समाज का दुश्मन बताया। इसके बाद पीएम ने डिजिटल फ्रॉड से निपटने के लिए तीन अहम बातें बताईं।
रुको, सोचो, एक्शन लो। कॉल आते ही रुको, घबराए नहीं, शांत रहे, जल्दबाजी में कोई कदम न उठाएं, किसी को अपनी व्यक्तिगत जानकारी न दें। संभव हो तो स्क्रीनशॉट लें और रिकॉर्डिंग जरूर करें। एजेंसियों की तरफ से ऐसे फ्रॉड करने वाली हजारों वीडियो कॉलिंग आईडी को ब्लॉक किया गया है। लाखों सिम कार्ड, मोबाइल फोन और बैंक अकाउंट्स को भी ब्लॉक किया गया है। हैशटैग सेफ डिजिटल इंडिया का प्रयोग कर सकते हैं। मैं स्कूलों और कॉलेजों को भी कहूँगा कि साइबर स्कैम के खिलाफ मुहिम में छात्रों को भी जोड़ें।
साइबर अपराधी बेहद शातिर होते हैं। अगर एक बार आप उनके झांसे में आ गए तो फिर वो आपकी कमाई पर सेंध लगा सकते हैं। लेकिन अगर सावधानी बरती जाए तो ऐसे फरेब से बचा जा सकता है। Bureau report, news 18।
और इसी के साथ ही खबर असरदार में आज के लिए इतना ही।
दीजिए इजाजत, खबरें लग।